हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक बेहद ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट दिखा रही हूँ। इसकी पत्तियाँ बिल्कुल ट्रायंगल के आकार के होने के कारण इसे oxalis triangularis plant के नाम से जाना जाता है और इसकी पत्तियाँ बिल्कुल बटरफ्लाई की तरह दिखाई देती हैं, तो इसे इसलिए इसे Butterfly Plant भी कहते हैं। इसकी कई वैरायटियाँ होती हैं। ये पर्पल कलर की वैरायटी है और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती है। अगर आपके ग्रीन पत्तियों वाले गार्डन में ये पर्पल कलर की पत्ती वाला प्लांट आप रख देंगे तो उससे गार्डन की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। ये बेहद ही खूबसूरत दिखाई देता है और इसकी पत्तियों में भी हल्का वेरिएशन है। देखिए, डार्क पर्पल कलर है और बीच में लाइट पर्पल कलर है, जिससे ये बिल्कुल बटरफ्लाई की तरह ही दिखाई देती हैं। शाम होते ही ये पत्तियाँ आपस में मिल जाती हैं, जिससे ऐसा लगता है कि सारी बटरफ्लाई इसमें आकर बैठ गई हों। जहाँ तक इस प्लांट की केयर के बारे में हम बातें करेंगे तो ये प्लांट बल्ब से ग्रो होने वाला एक बेहद खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट है। ये इसकी जो बल्ब होते हैं बहुत छोटे-छोटे से बल्ब होते हैं और बल्ब से ही ये ग्रो होता है। इसका जो ग्रोइंग पीरियड होता है स्प्रिंग सीजन से लेकर ये नवंबर तक ये बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ होती है। जैसे ही सर्दियाँ ज़्यादा पड़ने लगती हैं, दिसंबर और जनवरी, उस समय ये डॉर्मेंसी में चला जाता है और ये कुछ पत्तियाँ इसकी सूख जाती हैं। उस समय आप इसको कट कर दें और इसके बल्ब जो हैं गमले में ही बने रहने दें। फिर स्प्रिंग सीजन आते ही ये फिर से नई नई ग्रोथ करता है और फिर से ये ऐसी बिल्कुल एकदम आपका कलरफुल पत्तियों वाला बन जाएगा। तो इस ढंग से आप इसकी देखभाल करें। जहाँ तक इस प्लांट की मिट्टी की बात है, मिट्टी इसको वेल ड्रेन चाहिए क्योंकि बहुत नाजुक सा पौधा है। इसकी जो स्टेम्प होती है बहुत लचीली होती है, एकदम हाथ लगाते ही टूट जाती हैं। तो इसको बहुत हल्की मिट्टी की आवश्यकता होती है, जिसमें कि 40% गार्डन सॉइल, 30% सैंड और 30% आप इसमें कंपोस्ट मिलाएं और इसमें आप राइस हस्क भी मिला सकते हैं हल्का करने के लिए। फंगिसाइड के रूप में आप इसमें नीम की खली मिलाएं। इस ढंग से मिट्टी तैयार करेंगे। गमला इसको ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा आप इसे 6 से 8 इंच या 9 इंच तक के पॉट में आप इसे लगाएं। इसके बाद जब हम इस पौधे को लगा रहे हैं तो ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखें। ड्रेनेज अच्छा होना चाहिए। पानी अगर इस प्लांट में रुकेगा तो ये प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। इसकी स्टेम में ही पानी स्टोर रहता है और लचीली स्टेम होने के कारण ये बहुत जल्दी गलने लगते हैं पौधे। तो पानी विशेष ध्यान ड्रेनेज का रखें। ड्रेनेज अच्छा होना चाहिए। पानी जैसे ही डाला ड्रेनेज से बाहर निकल जाएगा तो ये प्लांट ख़राब नहीं होगा। पानी की जहाँ तक बात करें इसे पानी भी इसे चाहिए, परंतु बहुत कम। अगर आप ज़्यादा पानी देंगे तो इसकी जो स्टम्प होती है गलने लगती हैं। अगर कम पानी देंगे तब भी इसकी पत्तियाँ सूख जाती हैं, तो पानी का विशेष ध्यान रखें। कम पानी देने से इसकी पत्तियाँ सुकड़ सी जाती हैं और ज़्यादा पानी देने से इसकी पत्तियाँ, इसकी स्टेम गल जाती है। तो पानी बिल्कुल देख कर दें। देखें कि जब पानी बिल्कुल ऊपर की सतह बिल्कुल सूख गई है तब इसमें पानी दें। पानी जिस दिन दें उसे फुल दें, फिर आप इसे दो तीन दिन के बाद पानी दें। इस ढंग से इसमें पानी की, पानी डालें आप। जहाँ तक सनलाइट की बात करें, ये एक ऐसा पौधा है, इसे ब्राइट लाइट फुल चाहिए, परंतु डायरेक्ट सनलाइट में ये प्लांट ख़राब हो जाता है, इसकी पत्तियाँ सुकड़ जाती हैं। और ज़्यादा छाया में अगर इस पौधे को रख देंगे तो इसकी जो टहनियाँ होती हैं, जो स्टेम्प होती हैं, काफ़ी लैगी हो जाती हैं, लंबी लंबी सी हो जाती हैं, जिससे प्लांट इधर उधर बिखर सा जाता है और जो देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसे ना छाया में रखें और ना बहुत तेज़ धूप में रखें। इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ छन कर इसे धूप मिले और हल्की धूप मिले, हल्की छाँव मिले इसे और ब्राइट लाइट इसे फुल मिले, तो ये प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ करता है और पूरा गमला आपका कवर हो जाएगा। साइड से इसकी ब्रांच निकलते रहती है और काफ़ी घना सा हो जाएगा। आप इसे, ये मल्टीप्लाई नीचे से स्टम्प होते रहती है, आप इसको अलग अलग करके भी इसको कई गमलों में शिफ्ट कर सकते हैं। इस ढंग से भी इसे लगा सकते हैं और बल्ब से भी इसे लगा सकते हैं। इस ढंग से हम इस पौधे की केयर करेंगे। अगर हम इसे ज़्यादा सेमी साइड में रख देंगे तो ये काफ़ी इधर उधर फैल सा जाता है, जो देखने में सुंदर नहीं दिखाई देता है और प्लांट आपका बेकार सा दिखेगा। तो इसमें जो ये फ्लावर आते हैं, जो ये इसकी पर्पल कलर की पत्तियां हैं, ये तो इसकी पत्तियां हैं और इसमें देखिए ये पिंक कलर के फ्लावर आ रहे हैं, जो देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं जब फ्लावर खिलते हैं इसके। अगर आप इसको हल्की धूप में रखेंगे तभी ये फ्लावर खिलेंगे, अन्यथा ये फ्लावर नहीं खिलेंगे और ये प्लांट भी देखने में अच्छा नहीं लगेगा। और ये जो पत्तियां हैं ये शाम होते ही बंद हो जाती हैं और सुबह ही हल्की रोशनी पड़ते ही ये पत्तियां फिर से खिल जाती हैं। तो ये काफ़ी दिनों तक ये प्लांट ऐसे ही बना रहता है, देखने में बहुत सुंदर दिखाई देता है। इसकी पर्पल कलर की जो पत्तियां हैं बिल्कुल बटरफ्लाई जैसी दिखाई देती हैं, जिससे ये प्लांट देखने में बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। इसको आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं। जब देखें कि आपका प्लांट बिल्कुल भर गया है तो साल में एक बार आप रिपोर्ट कर सकते हैं। इसमें साइड से जो प्लांट निकलते रहते हैं, मल्टीप्लाई होती रहती है इसकी स्टैम्प, आप इनको अलग अलग करके नए पॉट में लगा सकते हैं। और इसका जो बल्ब है वो भी इसी में रहने दें आप, क्योंकि नहीं अगर आप बल्ब निकालेंगे तो फिर ये बहुत छोटे से बल्ब होते हैं, ख़राब भी हो सकते हैं। तो आप इनके बल्ब से भी इसको ग्रो कर सकते हैं। ड्राई होने के बाद आप बल्ब से भी लगा सकते हैं और मल्टीप्लाई ये पौधे होते हैं तो उनको अलग अलग करके भी इनको लगा सकते हैं। तो दोनों ही तरह से आप इस पौधे को लगा सकते हैं। बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर आपने एक बार इस पौधे को लगा लिया है तो ये जगह जगह अगर मिट्टी में इसके बल्ब चले जाते हैं तो जगह जगह ये आपको गमले में उगे हुए दिखाई देते हैं, हर जगह निकल आते हैं ये।
मेरे वहाँ ये कभी कई कितनी बार मैंने इसको रिपोर्ट कर लिया है, मिट्टी चेंज करी है, तो बल्ब इधर उधर होने के कारण कभी कई पौधों, कई गमलों में ये नज़र आ जाते हैं, तो आप उनको निकाल कर भी इसे लगा सकते हैं। ये प्लांट देखने में बहुत सुंदर दिखाई देता है, परंतु बहुत नाजुक सा पौधा है। अगर थोड़ी सी केयर करेंगे तो ये पौधा आपके गार्डन में हमेशा बना रहेगा। एकाएक ये पौधा नहीं जाता है, मरता नहीं है ये। और अगर इसके बल्ब कहीं इधर उधर भी गिर गए तो ये फिर से ग्रो हो जाता है और बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है ये। और देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। मैंने इसे ऐसी जगह पर रखा है जहाँ इसको छन कर हल्की सी धूप मिल रही है और इस समय ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी कर रहा है। देखिए जैसे ही सर्दियाँ आएंगी तो मैं ये ऊपर की लीव इनकी सुकड़ जाती हैं, मैं इनको कट कर दूंगी और इसी गमले में बने रहने दूंगी। उसके बाद फिर ये स्प्रिंग सीजन आते ही फिर से अपनी ग्रोथ ले लेगा और फिर से ये पत्तियों से भर जाएगा और ये प्लांट फिर से हम इसको अलग-अलग करके कई प्लांट बना सकते हैं। इसके फ्लावर भी बहुत सुंदर दिखाई देते हैं। देखिए ये बंच में फ्लावरिंग करता है और बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। इस ढंग से आप इस Butterfly Plant की केयर करें और ढेरों प्लांट इसके बनाएं और ग्रीन पत्तियों के वाले प्लांटों के बीच में इस पौधे को रखें तो आपका गार्डन बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगा। थोड़ी सी केयर के बाद ये हमेशा ही आपके गार्डन में बना रहेगा। देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। बस इसमें थोड़ा सा पानी का विशेष ध्यान रखें और इसे ऐसी जगह पर रखें जहां इसको छनकर हल्की सी धूप भी मिले और ब्राइट लाइट फुल मिले, तो ये बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ करता है। देखिए ज़्यादा इसको कंपोस्ट की आवश्यकता नहीं है, इसको ज़्यादा कंपोस्ट की आवश्यकता नहीं है। एक बार आपके इसके लिए वेल्डन मिट्टी बनाएं, बार बार इसको कंपोस्ट देने की आवश्यकता नहीं है। तो इसकी लचीली टहनियाँ होने के कारण ये बहुत जल्दी टूट भी जाता है, तो इसे बार बार छेड़ने की आवश्यकता नहीं है। Thank you.